वर्ष 2015 में बृहस्पति ग्रह आपके जीवन में नए महत्वाकांक्षाओं को अग्रसर करने में सहायक होगा। यह वर्ष आपके जीवन के हर मार्ग में नए कार्यों और उम्मीदों के अवसर प्राप्त कराएगा। आपके निजी और व्यावसायिक क्षेत्र में उन्नति प्राप्त करने के लिए यह उचित समय है। ग्रहों की दशा आपके संकल्पों को पूर्ण करने में मदद करेगी। आप अपनी पुरानी बीती बातों को भुलाकर नए कार्य की ओर अग्रसर हों। यदि आप कोई सांस्कृतिक, मनोरंजन या कला में निपुण हैं और आप उसका प्रचार प्रसार करना चाहते हैं तो ये उचित समय होने में मददगार होगा। आपकी छवि कीर्ति प्रसिद्ध होने की संभावना है। आपका परिश्रम ही आपको सभी कार्यों में सफलता प्राप्त कराएगा। वर्ष के मध्य के बाद आपकी योजनाओं को बढ़ोतरी प्राप्त होगी। यह वर्ष आपके लिए अथक परिश्रम और प्रतिबद्धता का होने की संभावना है और आने वाले वर्षों में अच्छी सफलता लेकर आने का योग है। आपको संघर्ष करने की भी आवश्यकता होगी। नकारात्मक सोच विचार न करें। जो विवाहित हैं, आपके संबंधों में विशेष सामंजस्य का प्रवाह होगा। अपने अपने साथी से सच्ची भावना को व्यक्त करने में सफलता प्राप्त करें। स्पष्ट और सही बात करें और कोई भी परेशानी में न पड़ें। जो अविवाहित लोग हैं, उनको अभी जीवन साथी प्राप्त करने के लिए वक्त लग सकता है। अपने जीवन साथी के साथ कोई गलत कदम ना उठाएं जिससे वह नाराज हो। इस वर्ष आपका व्यय अधिक हो सकता है और आय कम, इसीलिए सजग रहने की ज़रूरत होगी। अपनी जीविका और धन को ज़्यादा प्राप्त करने के लिए किसी के साथ छल कपट या धोखा न करें। अपनी आत्मा की आवाज़ सुनें और सावधान रहें। इस वर्ष आर्थिक व्यवस्था में कठिनाई भी आ सकती है, जिसकी पूर्ति के लिए आप बहुत ही दुखी भी हो सकते हैं। इसीलिए धीरज से काम लें और कठिन समय के लिए धन की बचत करने का प्रयास करें। वित्तीय मार्ग के लिए अपनी स्पष्ट दूरदर्शिता रखें। छोटे-छोटे कष्ट स्वास्थ्य की परेशानी को बढ़ावा दे सकते हैं, लेकिन अपनी मानसिक, शारीरिक और आत्मिक उन्नति पर कोई असर न होने दें। आपका सामान्य स्वास्थ्य 50% तक ही कुशल रहने की संभावना है, इसीलिए अपने रहन-सहन, खान-पान और असंतुलित भोजन पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होगी।
आपको व्यायाम और सैर आदि करना ज़रूरी है, जिससे आपका स्वास्थ्य कुशल हो सके। शारीरिक गतिविधियों को ठीक रखने के लिए आप अधिक कार्य न करें। जितना आपकी कुशलता कहती है उतना ही कार्य करें। अपने अंदर की ऊर्जा की मात्रा को सही रखें ताकि आप स्वस्थ जीवन में रह सकें। वर्ष 2015 के प्रथम भाग में बृहस्पति देव आपके बारहवें भाग में और शनि देव चतुर्थ भाग में होने की वजह से आपको अपने कुछ कष्टों से परेशान होना पड़ सकता है। आप अपने मित्रों और परिवार वालों से सही संबंध रखें। 2015 का राशिफल कहता है कि इस साल आप धर्म और अपने संकल्पों में रत रहकर अच्छा अनुभव करेंगे। 2015 में आपकी सभी परेशानियां समय-समय पर कम होती नजर आएंगी। इस वर्ष के अंत में आपका भविष्य अच्छा परिणाम देगा और आप अपनी विशेष योजनाओं को सफल बनाने में नियंत्रण पा सकेंगे और आपको लाभ प्राप्त होने की भी संभावना है। गाय की सेवा करना आपके लिए अच्छा रहेगा। बृहस्पति देव और शनि देव ग्रहों की पूजा आपको फल देगी। इस विषय पर अधिक जानकारी के लिए आप कुशल ज्योतिषाचार्य से भी संपर्क कर सकते हैं। ज्योतिषाचार्य के बताए अनुसार भी आप अपना कार्य और पूजा पद्धति को कर सकने में सफलता प्राप्त करेंगे। AskGanesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।